दयालबाग की रहने वाली मा ने अपने दामाद और उसके परीजनों पर बेटी के हत्या का आरोप लगाया है मा का आरोप है कि बेटी के ससुराल वाले दहिश मांग रहे थे बेटी की म्रत्यू की खबर 20 दिन बाद उने मिली परीजनों ने थाना डौकी में दामाद और उसके परीजनों के खिलाफ हत्या के मुकदमे के लिए प्रात्ना पत्र दिया है लेकिन कारेवाई नहीं हुई है दयालबाक की रहने वाली उमादेवी ने अपनी लड़की मीनू की शादी थाना डौकी के पैतिखेडा गाउं में 6 साल पहले की थी उमादेवी का आरोप है कि दो मार्च को मृत्य का मीनू का फोन आया था जब वह पैतिखेडा पहुँची मीनू और दामाद में जगड़ा हो रहा था दामाद 15,000 की मांग कर रहा था 20 दिन बाद सूचना मिली के मीनू की मृत्ती हो गई है तो बैसे आपस किम बात है कुला से आये दो तारिको महवान मेरी लड़कों को पास रहते थे पुला में अम्धत्य ग़र आने फांसे तारिको मेरी लड़की मंदर कर दिये रात है पांसे आरिको मेरी उपर पईशन को लगा है कि 15,002 मुझे परेशा नहीं है मैंने इंकार कर दए फिर लड़की को इंजम लगा कि ममी से पैसा मांग तो लड़की ने माना कर दे कि मैं ममी गरीब है में 15,000 पर नहीं मांग सकती हूं में पांस तारीक को गई थी जब लड़ाई कर वे हमें बुलाया थे मेरे को मेरे यां बतीजी है जिसकी डैट हुए मला मडर हुआ है देनांग पांच को बढ़ा है और हमें पता नहीं चला हमारे लिए पता चलाए 26 तारीक को या 27 तारीक को किसी काड़orith оно के उनकी मम्मी उनके महां 누 improved तब उन्होंने कुछ गाउंवालोंने यह बताया कि आपकी लड़की तो फांसी ले करके मर गई तब उन्होंने इस पूछा उनके पूछा तो उन्होंने कुछ नहीं बताया मृतिका मीनू की मा को इस बात का मलाल है कि दामाद, ओम, दत और उनके परिजन ने बेटी मीनू के मौत की सूचना तक नहीं दी परिजनों का आरोप है कि ससुराली जनों ने बेटी की हत्या की है थानाडों की पुलिस मुकदमा दर्जुन नहीं कर रही है सी निउस के लिए मनीश जोहिन की रिपोर्ट